अजीबो गरीब फैमिली है, अजीबो गरीब चीज़ें हो रही हैं, जो नॉर्मल घरों में रिचुअल्स होते हैं शादी के टाइम पे, जो रौनकें लगती है वो यहाँ हो नहीं रही है, ठीक है? क्या कल्चर है हिमाचली लाइफ, हिमाचली कल्चर, बस टाइटल में लिख दिया जाता है, लेकिन वाकई क्या हिमाचल कल्चर ये फॉलो करती है फैमिली? अरे भैया, आज बग्गे की हालत आप देख लीजिए। क्या भाई, मतलब जिसकी दो दो बहनें हैं, माँ है, जिज्जा जी घर पे पड़े हैं, फिर भी अकेले भेज दिया। कहाँ? जलंधर। हम्म ये अभी की बात नहीं है। अगर आपको याद हो, सगाई के टाइम पे भी बग्गा अकेला ही पहुँच गया था। अरे शॉपिंग वगैरह करने उधर से बग्गे की मम्मी आई थी। खैर लोगों ने उस टाइम भी बात उठाई थी, तो बग्गे ने वीडियो बना के मम्मी के सामने पूछा था, मम्मी लोग कहते हैं कि आप क्यों नहीं गई, क्यों नहीं गई? तो मम्मी ने बोला मुझे छुट्टी नहीं मिली। मतलब और आप सोचिए, आपके घर में भी अगर शादी होती है, नॉर्मल घरों में शादी होती है, हिमाचल में और भी शादियाँ होती हैं, तो कौन सी बहन है जो भाई को अकेला भेज दिया जाता है? So friends, welcome to my channel, it's me Swati. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग मज़े में होंगे और बढ़िया होंगे। अपना ध्यान रखिए, ठंड बहुत ज़्यादा हो गई है भाई, यहाँ पे तो बहुत ही ज़्यादा हो गई है। तो आज का जो वीडियो है, अभी कुछ देर पहले मैंने बग्गे का वीडियो, उस पर भी मैंने दिया था रिव्यू, जिसने नहीं देखा है ज़रूर देखिएगा। मतलब अकेले अकेले पहुंच गया है जलंधर, क्योंकि उसको शेरवानी, उधर बग्गी अपनी मम्मी पापा के साथ आई है, उसको लेना था अपना लहंगा। खैर वो बात तो नहीं है, लेकिन आज बग्गे की वीडियो पे बहुत सारे क्वेश्चंस इनके टरू वालों ने उठा दिए हैं, तो आज उस पर बात करेंगे। हम्म इन लॉज के साथ मैरिज शॉपिंग, शेरवानी, लहंगा। तो देखिए, अगर ये नॉर्मल बात होती तो हम लोग जिक्र नहीं करते, लेकिन बहुत सारी चीज़ें इसमें निकल के आ रही हैं कि आखिर ऐसा क्या हो गया कि वो अकेला ही जाके शॉपिंग कर रहा है, अकेले ही उसको। तो क्या भैया यहाँ पे जो मम्मी जी हैं, छुटकन्नी जिज्जी, बड़कन्नी जिज्जी और जिज्जा जी की एक टीम बन चुकी है, क्या बग्गा मामा और आंचल को अभी से बिल्कुल अलग थलग कर दिया गया है? कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि भाई हो गई है लड़ाई बग्गा से, हाँ, क्योंकि बग्गा आ जाता है बातों में किसके, आंचल के। तो सोचिए अभी तो शादी हुई नहीं और इस तरह की बातें निकलने आने लगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बाकी शॉपिंग का तो आपने देख ही लिया, आज बग्गी ने भी अच्छे से जवाब दिया। बग्गी ने वो <laughs> दोनों बहनों को सुना दिया कि जब बग्गे ने बोला था कि हाँ तभी लोग बोलते हैं कि आंचल चालाक है, जब आपने देखा होगा कि जब वो सूट के लिए कह रही थी, तो देखिए उसकी डिमांड्स होंगी और उसने बोल भी दिया खुलेआम कि जो बोले तो बोले, अभी तक मेरे पापा सारी मेरी जितनी भी डिमांड्स थी मेरी पूरी करते थे, है ना, जो भी मेरी मुझे जो कुछ भी लेना होता था, अब भाई मैं तुम्हारा ही सर खाऊंगी, अरे मतलब तुम्हारे घर आऊँगी और तुम्हारी वाइफ बनने वाली हूँ तो तुमसे ही कहूँगी, ठीक है। और लोगों से थोड़ी कहूँगी, या फिर जब मुझे लोगों से कहना होगा तो लोगों से कहूँगी। बग्गे ने बोला था कि लोगों से कह के देख ले। हाँ तो कहीं ना कहीं सुना दिया दोनों जिज्जियों को। तो पीछे से जो भड़काने का काम किया जा रहा है कि इतनी शॉपिंग अभी से उसकी इतनी डिमांड पूरी कर रहा है तो बग्गी ने दे दिया उन जिज्जियों को जवाब। खैर देखो, अभी से बग्गी भी देख रही होगी कि भैया मैं तो अभी पहुँची भी नहीं हूँ और ये लोग सोचिए क्या क्या कर रही हैं। हम्म, इन लोगों को कोई कह सकता है कि इनके भाई की शादी है, जिसका इकलौता भाई। वैसे तो इंस्टाग्राम पे खूब सारे स्टेटस लगाए जाते हैं, स्टोरीज लगाई जाती है, अपने तो अपने होते हैं हाँ। लेकिन अभी क्या चल रहा है दोस्तों, सिर्फ अपना कंटेंट चल रहा है, अपना डॉलर चल रहा है और अपने पैसे चल रहे हैं, ठीक है, अपने व्यूज़ चल रहे हैं। बग्गा के लिए अगर बहनों का प्यार होता तो दोनों बहनें जाती साथ में, एटलीस्ट एक तो जाती। और जिज्जा जी, भाई जिज्जा जी करते क्या रहते हैं मुझे ये समझ नहीं आता। हाँ ना यहाँ पे बग्गे के साथ उसको शॉपिंग कराने, बड़कन्नी जिज्जी तुम तो जा सकती थी, उस बेचारे को खुद वहाँ पे अपना सहरा खरीदना पड़ रहा है। सहरा तो भैया आप लोग बताइए, हिमाचल के लोग जो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं, मामा का होता है, बहनें वगैरह दिलाती हैं, यहाँ पे उसको खुद ही अपना सहरा खरीदना पड़ रहा है। मतलब कैसी हालत हो गई है, बहनों के होते हुए इस तरह की चीज़ें हो रही हैं। वहाँ पे वो अपनी शेरवानी ले, और भी उसने बोला था मुझे सामान लेना पड़ रहा है, तो इतने बुरे दिन आ गए हैं। और बग्गे ने शुरू से ही अकेले शॉपिंग करी है, या फिर इनका प्लान चल रहा है दिमाग में कि कल को कोई बात ना उठे, हम पे ज़रा सी भी छींटे ना आए, चाहे वो जिज्जा जी हो जिज्जी हो, भाई ये लोग आगे का सोच के चलते हैं। हाँ कि कल को कोई डाउरी का केस ना हो जाए, ये सब ना हो जाए। वीडियो मैंने बताई थी, इन्होंने बना दी है। तो आज की वीडियो पे भी लोगों ने, टरू वालों ने भर भर के क्वेश्चंस किए हैं। बाकी हाँ, आंचल के लिए बोला गया है, देखिए आंचल का जो बॉडी है वो अब इसमें स्लिम हो गई है, लेकिन कुछ लोगों का फेस होता है जो थोड़ा हैवी होता है, तो उस पर ही लोग उसको मोटा बोलते हैं। वैसे मोटी नहीं है, अच्छी लड़की है, अच्छी लग रही है। मॉम इन लॉ, भाई जो बग्गी की मम्मी है, खैर बग्गी की मम्मी की भी कहीं ना कहीं आज मुझे ये उम्मीद नहीं थी, और ऐसे अच्छा भी नहीं लगता जो एक अच्छे घरों के लड़के होते हैं, उसने पहले ही उसको ऐसे बोल दिया कि मुंह बना रहता है आंटी का। तो सोचिए किस तरह से तुम सोशल मीडिया पे भी कितने लोग देखते हैं, ये जो वीडियोस होती हैं कितनी दूर दूर तक जाती है। तो अभी तो भाई शादी भी नहीं हुई और तुम्हारी मम्मी की इस तरह से इंसल्ट भी की जा रही है, तो ये चीज़ एक्सपेक्टेड नहीं थी। हम्म, वो भी उसके सामने ही की जा रही है कि मुंह बना रहता है, हंसो आप तो सुंदर हो मम्मी, मम्मी तो बहुत सुंदर है, जैसे आंचल की, आंचल ने कैमरा लेके बोली थी। खैर उसका भी लहंगा आ गया, हैवी लहंगा था, मैं तुम्हारी ड्रेस लेके चल रहा हूँ, तुम मेरी ड्रेस लेके चल रही हो। तो आगे जाके फिर खाना वाना भी खाया गया, जहाँ पे मौसी से भेंट हुई। भाई मौसी जी को बुला लिया गया था क्योंकि मौसी जी जलंधर की ही हैं, उनको कार्ड वगैरह देना तो, और सोचा कि भाई मौका है, दस्तूर है, ये भी मिल लेंगी। तो बग्गा मामा से मौसी जी की भी भेंट हो गई। और आने वाले टाइम पे क्या जिज्जा जी पार्ट टू बग्गा मामा बनने वाला है, क्या आंचल और आंचल की फैमिली के इशारों पे ही चलने वाला है? ऐसे काफ़ी लोग ये बात बोलते हुए दिख रहे हैं। तो इधर ये तो आ गया बग्गा मामा शॉपिंग के लिए और उधर बड़कन्नी छुटकन्नी मम्मी सब बैठ के आगे का प्लान कर रही होंगी। अब खुल्लम खुल्ला माहौल मिल गया, अब तो वो भी नहीं है, अब आराम से हम बैठ के करेंगे चुगली। जितना भी सामान लेके ऊपर जाना है हाँ चाहे बर्तन हो, चाहे ब्लैंकेट हो, चाहे चद्दर हो, मैक्सिमम सामान फ़र्स्ट फ्लोर पे पहुँचाया जाए। तो इस तरह की प्लानिंग षड्यंत्र इनके चलते हैं। एक आप देख सकते हैं जो बड़कन्ना जिज्जा जी है हम्म, यहाँ पे जब से आया पहले तो आग लगाई कि देखो वहाँ पे आप बिंटा मामा क्या गए, फिर वहाँ से फ़ोन करवाया बड़े मामा जी को कि ठीक है आप नहीं आ रहे हैं, है ना, तो आप जो प्रॉपर्टी में हिस्सा है हमें दीजिए। बाकी बड़कन्ना जिज्जा अपने घर की कोई भी बात यहाँ सोशल मीडिया पे आने नहीं देता है, देखिए आप, ठीक है। खैर लोग ये भी कह रहे थे कि ससुराल में कार्ड देने मतलब कौन गया। अगर आप देखिए बड़कन्नी जिज्जी हमेशा सासू माँ सासू माँ रौनकें लगाती थी, वो भी इनके घर पे आ जाती थी, इस बार तो वो भी इनके घर पे नहीं आ रही। तो असल में हुआ क्या है, ससुराल से भी पत्ता कट तो नहीं हो गया है? हाँ तभी मॉल में मिलने बुलाया था उनको और इस बार तो उनका फेस तक नहीं दिखाया है। वहाँ की कोई बात नहीं आने देता, लेकिन छुटकन्नी के घर में भैया कितनी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट करी बड़के जिज्जा ने। अब बग्गी और बग्गे के बीच में भी प्रॉब्लम्स स्टार्ट तो हो ही गई हैं, कर ही दिए हैं इन लोगों ने, षड्यंत्र चल ही रहे हैं, प्लान्स चल ही रहे हैं। खैर चलिए कुछ कमेंट्स की बात करते हैं आज जो बग्गा की वीडियो पे आए हैं। Your mom in law is not less than any heroine, she is a true beauty. मैं आंटी जी को अप्रिशिएट किया जा रहा था कि हाँ अच्छी लग रही हैं। आंचल की अम्मी is so sweet. आंचल की मॉम इस एज में भी एकदम फिट हैं, बिल्कुल तारीफ ज़्यादा हो रही है, हैं। और वहाँ पे अपनी मम्मी जी का क्या दिखाया जा रहा था कि मम्मी की शुगर टेस्ट करी, 212 शुगर, मम्मी जी की शुगर बहुत ज़्यादा आई है। हाँ मम्मी आपको स्ट्रेस से टेंशन हो रही है। हाँ मम्मी जी को भैया कौन सी टेंशन है वो तो मम्मी जी ही जाने, मेरा बेटा भारत पार्ट टू बनने जा रहा है। हाँ मम्मी जी को तो इसी चीज़ की टेंशन है। खैर बाकी कुछ कमेंट्स आए हैं, मैं यहाँ पे पढ़ना चाहती हूँ। एक ने लिखा है कि आंचल बहुत क्यूट है, ठीक है। बग्गे ने पूछा था कि उसको स्किन निकल रही है, ड्राइनेस की प्रॉब्लम हो रही है, तो सीटाफिल फेस वॉश का लोगों ने बताया है, Cetaphil face wash, cream, sunscreen daily लगाया करो। एक ने लिखा है भाई लाइफ ऑफ हिमाचल ने कि तुम सहरा खुद खरीद रहे हो, नानके या सिस्टर लेकर आती है, आपकी बड़ी दीदी लाती। तो भाई लोग भी बोल रहे हैं कि तुम्हारी बड़कन्नी जीजी भाई बहन लाती है या माम, मामा जी लाते हैं। चलो नानके साइड से तो भैया आप लोग देख ही रहे हैं, रिश्ते हो गए हैं ख़राब। हाँ तो बड़ी बहन तो ला सकती थी सहरा, यहाँ पे देखो उसको खुद को ही सहरा खरीदना पड़ रहा है, तो कितना मतलब कैसा लग रहा होगा, कैसे कैसे थॉट्स आ रहे होंगे। और लेकिन यहाँ पे बग्गी की मम्मी, बग्गी बग्गी और जो बग्गा मामा है, वो मिल बांट के ये सब चीज़ें कर रहे थे। सहरा भी खरीदा जा रहा था। बड़कन्नी जिज्जी का क्या ही बताएँ भाई, उनकी तो शॉपिंग अभी भी ख़त्म नहीं हुई है। क्लच ले रही हैं, अपने सूट ले रही हैं डार्क डार्क कलर के, सोचिए रेड पिंक हाँ मतलब बिल्कुल लगे कि न्यूली वेड हूँ, न्यूली ब्राइड है कोई आई है। डार्क कलर के सूट चलिए भैया ठीक है, समझ में पहनता है, लेकिन पूरी टक्कर देनी है कि ज़रा सा भी कम ना हो जाऊँ। जितने भी पिंपल आए उनको छुपाने के लिए आफ्टर फेशियल हल्दी लगाई जा रही है। अरे जिज्जी और स्किन ख़राब हो जाएगी, फेशियल के बाद कौन लगाता है। बाकी हाइड्रा फेशियल वेशियल में लगाए जा रहे हैं, खूब अच्छे से हैंगर वैंगर पे लगा दी गई हैं ड्रेसेस। हाँ सबका मुझे ही देखना है, सबकी चीज़ें मैं ही करूँगी। और फिर एक और कमेंट आया है, एक ने लिखा है कि कृपा करके आंचल के आने से पहले फ़ैन साफ कर लो। बताओ, मतलब <laughs> इतने ज़्यादा ध्यान से देखते हैं सब लोग इनके टरू वाले। <clears throat> वैसे मम्मी जी की शुगर आंचल के आने के बाद बढ़ेगी कि घटेगी, दोस्तों आप लोग ज़रूर बताइएगा। हाँ, Anchal Dominate करेगी भाई, एक कमेंट ये भी आया, वो हलीमा सादिया जी ने बोला है कि Anchal Dominate करेगी, बारह लोगों ने लाइक भी किया है। एक ने लिखा है कि पूरी ज़िंदगी मम्मी ने काम किया है, अब उनमें आ, उनको आराम दो। हाँ वैसे हाँ, इस बार हम लोग देख रहे हैं, वैसे मम्मी जी को बड़ा चूल्हे के पास काम करते हुए दिखाया जा रहा है। चूल्हे पे मम्मी जी तो इतना काम करती नहीं थी, लेकिन ये कुछ दिनों से दिखाया जा रहा है। हाँ, और बड़कन्नी जी जो छुटकन्नी ने अपनी ऊपर गैस वगैरह ले आए हैं, लेकिन वो देखते हैं शादी के बाद लगेगी शादी के पहले। चूल्हे के पास बैठ के इसलिए काम किया जा रहा है ताकि आने वाली बहू को भैया ये मैसेज पहुंचा दिया जाए कि देखो मैं इतना काम इस एज में कर रही हूँ तो तुमको भी चूल्हे पे ही काम करना होगा। खैर आज जब आंचल ने अपनी चूड़ियाँ दिखाई, मैं उसकी चूड़ियाँ सोच देख के यही सोच रही थी कितने सुंदर हाथ हैं। यहाँ पे क्या वो इतनी सारी चूड़ियाँ पहन के काम कर पाएगी, बताओ। मतलब वहाँ पे बैंगल सेरेमनी में उसने चूड़ियाँ पहन रखी है। हर लड़की के कुछ सपने होते हैं। हाँ, तो यहाँ पे आके क्या ये आंटी जी उसकी इतनी चूड़ियाँ उसके हाथ में पहनने देंगी? क्या बग्गा बग्गी की बॉन्डिंग हो पाएगी दोस्तों? छुटकन्नी जी ने अपने सास को बोला था कि आप जाओ तीर्थ यात्रा पे, हम लोगों की बॉन्डिंग नहीं हो पाई। खैर जो वीडियोस अभी पब्लिक हुए हैं उसमें बॉन्डिंग ही बॉन्डिंग दिख रही है, सब कुछ अच्छे से हो, इवन उनकी सासू माँ ही नहीं दिख रही है उन वीडियोस में, चाहे वो ऊपर बैठ के चाय पीते हुए हो, चाहे वो है ना शॉपिंग करते हुए हो। तो सबने देखा है कि जिसको आप अत्याचारी बोल रही थी, हाँ सुबह मुझे ज़बरदस्ती नहाने के लिए बोला जाता था, उसमें तो आपका चेहरा भी ग्लो कर रहा है और अच्छे से आप खुश दिख रही हो। ऐसा नहीं दिख रहा कि आप ज़बरदस्ती के डायलॉग बोल रही हो, जो जिज्जी ने एक अत्याचार वाला वीडियो बनाया था जिसमें बोलता कि मुझे हंस, मुझे जानबूझ के हंसना पड़ता था, दिखावटी हंसी होती थी, कैमरे के पीछे कुछ और ही चलता था। तो जिज्जी ये सब चीज़ें तो रहने ही तो सब समझ आ रहा है लोगों को। बाकी लोग लिख रहे हैं कि वो डोमिनेटिंग है। देखिए हम क्या ही बोलें, अब ऐसे परिवार में जो भी लड़की आएगी उसे थोड़ा तो तेज़ होना ही पड़ेगा, वरना जिज्जियाँ आप देख ही देखते हैं ऐसी किच्चड़ फैमिली, लिच्चड़ फैमिली है। हाँ, जिज्जा जी जिन्होंने इन लोगों को दिमाग तो वही देते हैं, स्क्रिप्ट तो वही लिखते हैं। उसको अंकुश के खिलाफ कुछ तो ज़रूर कुछ चल रहा है पीछे इनका प्लान, जिसकी वजह से वो बच्चे से नहीं मिल पा रहा है। और आने वाले टाइम पे भी देखिएगा, कोई ना कोई पक्का एक्सक्यूज़ लगाया जाएगा, कुछ ना कुछ बहाना बनाया जाएगा, ताकि वो बच्चे से ना मिले, बच्चे से दूर ही रहे, है ना? तो चलो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाकी सही में आज सोच के मैं हैरान हो रही थी कि अकेला लड़का गया बेचारा अपनी शेरवानी लेने, बहन, दो बहनों के होते हुए, सहरा भी उसको खुद वहाँ पे लेना पड़ रहा है। तो असल में हुआ क्या क्या लड़ाइयाँ हो गई हैं या चुगलियाँ कर रहे थे पीछे बैठ के? मतलब चल क्या रहा है दोस्तों, देख लीजिए। तो ना घर को सजाया गया है, ना घर को कुछ रोशनी वगैरह दिख रही है। अरे लोगों ने तो ये भी बोला ऊपर हेलोजन बल्ब भी लगा लो फ़र्स्ट फ्लोर पे, हैं? मतलब पैसा कौन खर्च करे? जब बात पैसे की आती ना, वैसे तो स्टेटस लगाते हैं, अपने तो अपने होते हैं, असलियत दिख रही है अभी, हाँ? कोई कोई रोशनी नहीं, कोई लाइटनिंग नहीं, कुछ नहीं। वैसे तो अपने तो अपने होते हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ अपने तो डॉलर होते हैं। ये चल रहा है दोस्तों। बर्तन अच्छे खासे ऊपर ले जा ले जाके रजाइयाँ ले जाई जा रही हैं, बेडशीट ले जाई जा रही है। अरे भैया घर की बहू उसने देखी होंगी ना वीडियोस, क्या ही सोचा होगा तुम लोग कैसे काइयाँ लोग हो, हैं। चलिए भैया देखते हैं भगवान क्या ही होता है इनके घर में। हम्म, हम तो यही चाहते हैं उस लड़की के साथ कुछ ये लोग अन्याय ना करें, ठीक है। जो अंकुश के साथ हुआ वो इसके साथ ना हो। बाकी कुछ लोग कह रहे हैं कि बग्गी बिजनेस लेकर आ रही है, हाँ, तो जैसे छुटकन्नी जी वहाँ बोलती थी, तो देखिए बिजनेस की अगर बात की जाए तो सबसे पहले बिजनेस कौन लाया है? बड़कन्नी जिज्जी। बग्गी को वो लोग हमेशा से यही बोलेंगे कि ये जो तेरा पति है ना, उसको भी बिजनेस हमने दिया है, वो भी नेपोटिज्म का प्रोडक्ट रहा है, तो तू ज़्यादा मत उछल, अगर वो ज़्यादा बोलेगी तो। और दूसरा चैनल भी नहीं बनाया जा रहा है बग्गी का, देख लीजिए बग्गे के साथ ही उसको काम करना होगा। कपल वीडियोस आएंगे, मॉर्निंग रूटीन, आफ्टरनून रूटीन, हम यहाँ गए हम वहाँ गए, हाँ। चलिए तो वक्त ही बताएगा दूसरा चैनल आएगा कि नहीं आएगा। और बग्गे की जो सालियाँ हैं उनका वीडियो, उनका भी चैनल बनना चाहिए, बिल्कुल बनेगा। और जिज्जी किस किस का चैनल रोकेंगी, चलिए ये तो हमें वक्त ही बताएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और यस, अंकुश गायब है, अंकुश का वीडियो नहीं आ रहा है, देखते हैं कब तक आता है, तब हमें पता तो चले भैया क्या चल रहा है, ये लोग किच्चड़ फैमिली पीछे से गेम क्या खेल रही हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय। एंड जाने से पहले हाँ जी, आप लोग के लाइक्स मैं इस बार चेक करने वाली हूँ कि आप लोग कितने लाइक करने वाले हो। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।